Hey guys, welcome to hashtag Singh. 22 July 2022 को रिलीज़ हो रही है shamshera और इसका टीज़र आज ही रिलीज़ हुआ है। ये मूवी के अंदर लीड में है Ranbir Kapoor along with Sanjay Dutt and Vaani Kapoor. तो दोस्तों, yrf ये मूवी प्रोड्यूस कर रहा है। ये साल yrf के लिए अच्छा नहीं रहा है। रणवीर सिंह की जयेश भाई जोरदार और अक्षय कुमार की सम्राट पृथ्वीराज दोनों बॉक्स ऑफिस पे काम नहीं कर पाई है, इसलिए उनकी उम्मीदें टिकी हुई है ranbir kapoor की shamshera से। मगर मूवी तो रिलीज़ होने वाली है सिर्फ एक महीने के गैप में, तो क्या ये अप्रोप्रिएट टाइम है इनके पास में प्रमोशंस करने का, खासकर जबकि ब्रह्मास्त्र की प्रमोशंस दिसंबर 2021 से ही शुरू हो गई थी। I know ब्रह्मास्त्र ज़्यादा बड़ी मूवी है, ज़्यादा स्टार्स है उसके अंदर, आ, मगर ranbir kapoor के लिए तो ये मूवी भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये भी ब्रह्मास्त्र की तरह ही डिले होती आई है because of the pandemic. और अभी लिटरली दो महीने के अंतर में दोनों बड़ी मूवीज़, दो महीना भी नहीं, लगभग 45 डेज के अंतर में दो बड़ी मूवीज़ ranbir kapoor की रिलीज़ होने वाली हैं। तो उनके फैंस तो बहुत खुश होंगे, मगर बॉक्स ऑफिस वाइज ये थोड़ा सा जो है ranbir kapoor के लिए एक बहुत ही बड़ा टेस्ट है, because shamshera तो रिलीज़ हो रही है और उसकी promotions all of a sudden Brahmastra की प्रमोशंस के साथ में कोइंसाइड हो रही है। हाल ही में ब्रह्मास्त्र का ट्रेलर रिलीज़ हुआ था, तो अभी shamshera का टीज़र रिलीज़ हुआ है आज ही के दिन। टीज़र अच्छा है, वीएफएक्स अच्छे लग रहे हैं, जिस तरीके से उसमें संजय दत्त का लुक है, ranbir kapoor का लुक है, वो थोड़ा अलग लग रहा है। एंड ये स्टोरी डकैत के बारे में है, तो ये एक जो पुराने ज़माने में डकैतों की मूवी बनती थी, तो अभी बहुत टाइम हो गया ऐसी कोई मूवी नहीं आई थी, तो थोड़ा सा ये हट के कॉन्सेप्ट लगता है। अभी स्टोरी के अंदर कितना नयापन है वो तो टाइम बताएगा, मगर वीएफएक्स और टीज़र से तो बहुत इम्प्रेसिव लग रही है। ये मूवी का ट्रेलर भी बहुत जल्दी रिलीज़ हो जाएगा। जो डेट है ट्रेलर की वो है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून 2022, और ये एक नहीं बल्कि तीन अलग-अलग शहरों में साइमल्टेनियसली इसका जो ट्रेलर है वो रिलीज़ होगा। अभी क्योंकि ये तीन सिटीज़ में लॉन्च होने वाला है एक साथ, तो जो टाइमिंग है वो हो सकता है कि second half of the day में ही ट्रेलर रिलीज़ हो। लगभग आप समझ सकते हो कि भाई 6 बजे से 9 बजे के बीच में कोई भी टाइम या ट्रेलर जो है रिलीज़ हो सकता है। अभी तक ऑफिशियली कोई टाइम बताया नहीं गया है, तो अगर जो इवेंट है वो जल्दी हुआ तो हो सकता है कि फर्स्ट हाफ में भी ट्रेलर लॉन्च हो, मगर मेरे ख्याल से क्योंकि तीन सिटीज़ में हो रहा है ट्रेलर लॉन्च, तो सेकेंड हाफ के अंदर होना उसका ज़्यादा संभव है। तो for the better of Ranbir Kapoor I really hope so कि भाई दोनों की दोनों मूवीज़ जो है ब्लॉकबस्टर हिट हो, क्योंकि बॉलीवुड को भी चाहिए कि भाई अभी उनकी मूवीज़ जो है पिटे नहीं और केजीएफ जितना तो नहीं तो एटलीस्ट कश्मीर फाइल्स को तो पीछे छोड़े, क्योंकि कश्मीर फाइल्स अभी भी बॉलीवुड के लिए सबसे टॉप पे है एंड उसके बाद में आती है भूल भुलैया टू। तो ये जो दोनों मूवीज़ है जिससे ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं थी ड्यू टू द कंटेंट, उन्होंने कमाल दिखाया है। और सेकंड हाफ ऑफ 2022 में हमें बहुत बड़ी बड़ी मूवीज़ देखने मिलने वाली है, shamshera उसमें से एक है। तो hopefully it will live, live up to its name of being shamshera. तो दोस्तों आई होप सो आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching guys, देखते रहिए।